नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम संजय है और आज हम कक्षा बारह के रसायन विज्ञान का अध्याय पाँच, जो कि है उपसहसंयोजन यौगिक पार्ट एट के विषय में अध्ययन करेंगे। इस वीडियो में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो इस प्रकार हैं। उपसहसंयोजन यौगिकों में रंग, क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत की सीमाएँ एवं धातु कार्बोनिलों में आबंधन। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं उपसहसंयोजन यौगिकों में रंग। संक्रमण धातुओं के संकुलों की एक विशेषता उनके रंगों का विस्तृत प्रास है। इसका अर्थ है कि जब श्वेत प्रकाश प्रतिदर्श में से होकर बाहर निकलता है तो ये उसका कुछ भाग अवशोषित कर लेते हैं, अतः बाहर निकलने वाला प्रकाश अब श्वेत नहीं रहता है। संकुल का रंग वह दिखाई देता है जो उसके द्वारा अवशोषित रंग का पूरक होता है। यानी कि जो संकुल यौगिक होते हैं ये सूर्य से आने वाले दृश्य प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं और ये दृश्य प्रकाश के जिस रंग को अवशोषित करते हैं उसी के पूरक रंग के ये संकुल यौगिक दिखाई देते हैं। पूरक रंग अवशेष तरंग दैर्ध्य द्वारा उत्पन्न होता है। यदि संकुल हरा रंग अवशोषित करता है तो यह लाल दिखाई पड़ता है। सारणी पाँच दशमलव तीन में विभिन्न अवशोषित तरंग दैर्ध्य तथा प्रेक्षित रंग के मध्य संबंध दर्शाया गया है। कुछ उपसहसंयोजन सत्ताओं के प्रेक्षित रंग तथा अवशोषित प्रकाश तरंग दैर्ध्य के बीच संबंध। तो यहाँ पर उपसहसंयोजक समूह को प्रदर्शित किया गया है, जबकि यहाँ पर अवशोषित प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है नैनोमीटर में उसको प्रदर्शित किया गया है। यहाँ पर अवशोषित प्रकाश के रंगों को प्रदर्शित किया गया है और जबकि यहाँ पर उपसहसंयोजक समूह के रंगों को प्रदर्शित किया गया है। तो सबसे पहले CONH3 का होल फाइव Cl2 positive के लिए अवशोषित प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो 535 नैनोमीटर होता है और इसके लिए अवशोषित प्रकाश का जो रंग है वो पीला रंग होता है और इसके कारण उपसहसंयोजक समूह का जो रंग होता है वो बैंगनी रंग का होता है। ठीक इसी प्रकार CONH3 का whole five H two O three positive के लिए अवशोषित प्रकाश का तरंग दैर्ध्य 500 नैनोमीटर होता है और इसके लिए अवशोषित प्रकाश का रंग नीला हरा होता है और इसके कारण उपसहसंयोजक समूह का जो रंग होता है वो लाल रंग का होता है।
CONH3 का होल सिक्स थ्री पॉजिटिव के लिए अवशोषित प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है वो 475 नैनोमीटर होता है, जबकि इसके लिए अवशोषित प्रकाश का जो रंग होता है वो नीला होता है और इस कारण उपसहसंयोजक समूह का जो रंग होता है वो पीला नारंगी होता है। जबकि COCN whole six three negative के लिए अवशोषित प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य है वो 310 नैनोमीटर होता है और इसके लिए जो अवशोषित प्रकाश होता है वो पराबैंगनी होता है, जो कि दृश्य क्षेत्र का नहीं है, और इसके लिए उपसहसंयोजक समूह का जो रंग होता है वो हल्का पीला होता है। ठीक इसी प्रकार CuS2 का होल फोर टू पॉजिटिव के लिए अवशोषित प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य रहता है वो 600 नैनोमीटर होता है। इसके लिए अवशोषित प्रकाश का रंग लाल होता है और इसके कारण उपसहसंयोजक समूह का रंग नीला होता है। और ठीक इसी प्रकार T I S two O whole six three positive के लिए अवशोषित प्रकाश का तरंग दैर्ध्य 498 नैनोमीटर होता है। इसके लिए अवशोषित प्रकाश का रंग नीला हरा होता है और इसके कारण उपसहसंयोजक समूह का जो रंग होता है वो नील लोहित होता है। उपसहसंयोजन यौगिकों में रंगों की व्याख्या क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के आधार पर ही सहज ही की जा सकती है। संकुल T I S two O whole six three positive का उदाहरण लें, जो बैंगनी रंग का है। यह एक अष्टफलकीय संकुल है जिसमें धातु के डी कक्षक का एक इलेक्ट्रॉन संकुल की निम्नतम ऊर्जा अवस्था में टी टू जी कक्षक में है। इस इलेक्ट्रॉन के लिए उपलब्ध इससे अगली उच्च अवस्था रिक्त ईजी कक्षक है। यदि संकुल पीले हरे क्षेत्र की ऊर्जा के संगत प्रकाश का अवशोषण करे तो इलेक्ट्रॉन टी टू जी स्तर से ईजी स्तर पर उत्तेजित हो जाता है। इसके फलस्वरूप संकुल बैंगनी दिखाई देता है। क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत यह मानता है कि उपसहसंयोजन यौगिकों का रंग इलेक्ट्रॉन के डीडी संक्रमण के कारण होता है। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है वो अपनी मूल अवस्था में है और टी टू जी ग्रुप में है। तो जैसी ये सूर्य से जो दृश्य प्रकाश होता है उसमें से किसी रंग को अवशोषित करता है तो ये मूल अवस्था से उत्तेजित अवस्था में चले जाता है और ऊर्जा को अवशोषित करके टी टू जी स्तर से ईजी स्तर में चले जाता है।
और ये श्वेत प्रकाश से जिस रंग को अवशोषित करता है, ठीक उसी के पूरक रंग का हमें संकुल दिखाई देता है। तो इस प्रकार संकुलों का रंग डीडी संक्रमण के कारण दिखाई पड़ता है। कुछ रत्नों के रंग। संक्रमण धातु आयन के डी कक्षकों के बीच इलेक्ट्रॉनों के संक्रमण से रंग का उत्पन्न होना हमारे दैनिक जीवन में अक्सर दिखाई पड़ता है। माणिक्य लगभग 0.5 से 1 percent C R three positive ion युक्त एल्यूमिनियम ऑक्साइड यानी कि Al2O3 है, जिसमें Al3 positive के स्थान पर Cr3 positive ion कहीं कहीं पर बेहतरीन स्थित है। हम इन्हें एल्यूमिना ठल्ड संकुल के रूप में देख सकते हैं। इन केंद्रों पर डीडी संक्रमण के कारण माणिक्य के रंग उत्पन्न होते हैं, यानी कि जो यहाँ पर माणिक्य दिखाया गया है तो इसका जो रंग होता है वो डीडी संक्रमण के कारण ही उत्पन्न होता है। ठीक इसी प्रकार पन्ना में C R three positive ion खनिज बैरिल में अष्टफलकीय स्थानों पर स्थित रहते हैं। माणिक्य का पीला, लाल तथा नीला अवशोषण बैंड उच्चतर तरंगदैर्ध्य की ओर विस्थापित हो जाता है। इसके कारण पन्ने से हरे रंग का क्षेत्र वाला प्रकाश प्रसारित होता है। तो यहाँ पर जो पन्ने का हरे रंग का प्रकाश यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा है तो इसका कारण भी डीडी संक्रमण होता है। <clears throat> अब हम समझते हैं क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत की सीमाएँ। क्रिस्टल क्षेत्र मॉडल के द्वारा उपसहसंयोजन यौगिकों के बनने, उनकी संरचना, रंग तथा चुंबकीय गुणों को काफी हद तक सरलतापूर्वक समझाया जा सकता है, परंतु इन अवधारणाओं से कि लिगैंड बिंदु आवेश है, ऐसा प्रतीत होता है कि ऋणायन लिगैंड द्वारा डी कक्षकों का विपाटन सर्वाधिक होना चाहिए। अब यदि ऋणायन लिगैंड जो है वो डी कक्षकों का सर्वाधिक विपाटन करते हैं तो उन्हें जो है वो स्पेक्ट्रो रासायनिक श्रेणी के निचले स्तर पर नहीं होना चाहिए। तो ये इसकी क्या है, एक कमी है। इसके अतिरिक्त यह सिद्धांत लिगैंड तथा केंद्रीय परमाणु के मध्य आबंध की सहसंयोजक प्रवृत्ति का संज्ञान नहीं लेता। ये सीएफटी की कुछ कमजोरियाँ हैं जिन्हें लिगैंड क्षेत्र सिद्धांत यानी कि एलएफटी तथा आणविक कक्षक सिद्धांत यानी कि एमओटी द्वारा समझाया जा सकता है।
अब हम समझते हैं धातु कार्बोनिलों में आबंधन। होमोलेप्टिक कार्बोनिल यानी कि यौगिक जिनमें केवल कार्बोनिल लिगेंड हों। अधिकतर संक्रमण धातुओं द्वारा निर्मित होते हैं। इन कार्बोनिलों की संरचनाएँ सरल तथा सुस्पष्ट होती है। टेट्रा कार्बोनिल निकेल या यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण संख्या ज़ीरो होती है, चतुष्फलकीय है, जबकि पेंटा कार्बोनिल आयरन यहाँ पर भी ऑक्सीकरण संख्या ज़ीरो होती है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय है, जबकि हेक्सा कार्बोनिल क्रोमियम जिसमें यहाँ पर क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या ज़ीरो है, ये अष्टफलकीय है। तो यहाँ पर इनकी संरचनाओं को प्रदर्शित किया गया है। तो यहाँ पर N I C O whole four जो कि यहाँ पर चतुष्फलकीय है, यहाँ पर F E C O whole five यहाँ पर ये त्रिकोणीय त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय है, और यहाँ पर C R C O whole six जो कि यहाँ पर अष्टफलकीय संरचना में स्थित है। धातु कार्बोनिलों के धातु कार्बन आबंध में सिग्मा तथा पाई दोनों के गुण पाए जाते हैं। एम डैश सी सिग्मा आबंध कार्बोनिल समूह के कार्बन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन युग्म को धातु के रिक्त कक्षक में दान करने से बनता है। एम डैश सी पाई आबंध धातु के पूरित डी कक्षकों में से एक इलेक्ट्रॉन युग्म को कार्बन मोनोऑक्साइड के रिक्त प्रति आबंध पाई स्टार कक्षक में दान करने से बनता है। तो धातु से लिगेंड का आबंधन या आबंध एक सहक्रियाशीलता का प्रभाव उत्पन्न करता है, जो सीओ व धातु के मध्य आबंध को मज़बूत बनाता है। तो धातु और लिगेंड का जो आबंध होता है, वो सहक्रियाशीलता का प्रभाव उत्पन्न करता है, जो कि यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। और इस कारण जो धातु और सीओ के मध्य आबंध होगा, वो अत्यधिक मज़बूत आबंध होगा। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे उपसहसंयोजन यौगिकों का महत्व तथा अनुप्रयोग और सारांश। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।